उमंगों की युडान है आशाओ का सुमा सेवा का लक्षु महान संग सर्वशक्ति मान हम भी चले तुम भी चलो चलता रहे कारवा वो जिन्दे की हर खुश्टु मान सुख मैं हने सारा जहा सारा जहां सारा जहां सारा जहां वी आ दो विंग्स आफ ड्रह्महा कुमारीश वी आ दो विंग्स आफ ड्रह्महा कुमारीश नमस्कार ओम शांती जब हम अपनी कार्ट को लेकर निकलते हैं या फिर वहिकल्स चाहे वह बसेज हैं ट्रक्स हैं ट्राइक्टर्स हैं ट्री विलर्स है उस र्यात्रा को भी सुरक्षित बनाने के लिए हमारी सरकार ने कुछ रूज्ज एंड रेगुलेशन बनाये हैं लेकिन अक्सर करके हम यह कि उन rules and regulations को हम follow नहीं करते, उनका उलंगन करते हैं, उनकी importance को हम value नहीं करते हैं, तो आज के इस episode में हम जानेंगे कि जो rules and regulations जो हमारी safety के लिए बनाए गए हैं, उनको follow करना क्यों जरूरी है, और इसी topic पर चर्चा करने के लिए हमारे बीश में माजूद है, आज हम बात कर रहे हैं, जो हमारे लिए सरकार सेफटी के लिए rules and regulations बनाती है, और कही ना कहीं उनका हम बहुत जादा उलंगन करते हैं, हम उसका महत्म नहीं देते हैं उन शीजों को, तो क्यों इंपॉर्टेंट है हमें उन rules and regulations को follow करना? सबसे पेली बात तो ये कहा जाता कि the culture of a country is visible from its roads, कोल भी जब आता है, तो उस देश का culture क्या है, सबसे पहले वहां enter होते ही, कि वहां का road discipline कैसा है, उनका वहां से ही thought process start हो जाता कि यहां पर हमें कैसी experience होते हैं, तो कहीं कभी किसी ने कह भी दिया कि अगर लाल लाइट लेते हैं और आप रुकते हैं या नहीं रुकते हैं, तो इसी लिए हमारा culture किसी दी कौरिंग टूरिस्ट को भी या एक थान से दूसरे स्थान अपने देश में ही कोई यत्ती जाता, तो उसके culture की feeling, वह फ्लेवर उसको वहां की सडकों से आने होते हैं, जब भी कोई काइदा बनता तो उसको follow करने में अपनी यतिगत benefit होती, केवल एक enforcement के रूप में उसको practice करना ये तो और बात है, बट उसके benefit को समझ कर उसको practice करना, that is the beauty of our self-discipline. Very true, जैसे हम लोग देखते हैं कि हम रास्ते पर भी जा रहे हैं, तो boards भी लगे होते हैं, signs लगे होते हैं, कि आप drinking मत करिये, drink करके आप गारी नहीं चलाइए, या speed limits की बात करते हैं, लेकिन अकसर करके हम लोग उस speed limits को cross करते हैं, शायद इसमे ऐसा हो सबता है कि we are not aware उसकी importance क्या है, उसकी significance क्या है, जैसे आप speed limits की बात कर रहे हैं, तो speed limit का sign post लगाने के पीछे एक reasoning है, एक meaning है, क्योंकि हर चीज की अपनी एक limit होती है, कोई vehicle है, तो हर vehicle की अपनी एक limit है, कि जिस limit में व्यक्ति उसको properly control कर सकता है, if we cross that limit, तो व्यक्ति का उसको समय पर control करना हुश्किल हो जाता है, very true, difficult हो जाता है, difficult हो जाता है, और ना केवल vehicle की अपनी limit है, लेकिन जो सरक बनी हुई है, उस road की भी जो construction है, उसकी भी अपनी limitation है, कहीं बार हम road maintenance proper नहीं है, उसके बारे में complaint कर सकते हैं, बद उसकी operations, उसकी handling कैसे हो रही है, जो उसकी limits से उसके अधार पर उस speed limit बनाई होई है, और हम एक जिम्मेवार नागरिक हो कर के उस speed limit को अधियार करते हैं, so we are extending our cooperation for proper maintenance of the thing, rather indirectly, but हमारी ये cooperation है, और केवल vehicle और सडक की ही नहीं, लेकिन हमारी अपनी eyesight की, हमारी अपनी vision की भी कोई ना कोई limit सरूर है, हमारा जो field of vision है, it's inversely proportional to the speed, जितना हमारी speed ज्यादा होगी, उतना हम जो side से objects आ रहे हैं, उसकी observe, उसकी time कम लता है, और हमारे ये reaction time कम हो जाता है, so जहां पर access है roads, side roads की, वहां पर speed limits इसलिए भी लगाते हैं, so that human eyesight की जो vision है, हम देख सके कि एक approaching vehicle, या approaching person, side roads से है, लेकिन शायद इन सब बातों को सोचने के लिए, हमने कभी ख्याल नहीं किया, जब गौर नहीं किया इन बातों पर, and इसलिए speed limit साथी indicators आते हैं, पर ठाफिक लाइट नहीं तान जाने जयाँ जब पर करते हैं, जब भी जद कि एहां शायद, जब एक सायँ जई राओ, डिक हैं आपटों पर हमारे पास traffic lights होती है, लेकिन अजना गयों, red signals को भी तोड़ देते हैं, यही हमारे लिए कितना नुकसानकारक हो जाता है, जिसके लिए कहा जाता कि एक सेकेंड की हमने अगर जल्दी कर दी, तो हम उस वाल्यू को अवेर नहीं रहते हैं कि इसमें हमारी जीवन है, या बोतिंग आवर लाइफ एट सेक, और कितनी पी जल्दी की है, बहुत ज्यादा फरक में ही पड़ता अगर हम गारी को 40 किलो मीटर स्पीड पे चलाते या 50 किलो मीटर पार पे चलाते हैं, जो इस दोनों स्पीड में आता वो तो बहुत कम मिलता, बट हो सकता है कि उस दौरान उस जर्नी में वो स्पीड लिमिट मेंटेन करने से, हम अपने जीवन की और हम हमारे अपनी जीवन के साथ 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 दूसरे जो पिडेस्ट्रिंस हैं या दूसरे वेहितूर्स हैं, को ट्रावलर्स हैं, उनकी हम लाइफ को सेफटी देने के लिए लिए लेकिन इस चीज पे हम गौर नहीं बेते हुए और रड लाइट भी जंप कर लेते हैं, जैसे कही ले जाओ लेगा हैं जैसे अधान का लुटर उसके रोर से पता चलता इसी प्रकास एक व्यक्ति का राइक्टर उन बातों से बता चलता जब पूर उसको देख नहीं रहा हैं, जैसे अब अचानक बाद उस रोड पे कोई नहीं जा रहा हैं लेकिन अचानक कोई जानवर आ या अचानक कोई भी व्यक्ति आ गया तो उस ताइम पे उसकी लाइक को खत्रा हो जाता है तो कोई रूल बना है उसको फॉलो करने में मेरी अपनी बेनेफिक तो जरूर है विकास में अपने आप में एक प्राक्टिस अपने आपने एक अच्छी आदत अपना रहा हूं और यहां को अच्छी आँ आप में हो जाता है जब किसी को ट्राफिक लाइज जंप करते हुए देखते हैं तो धूस्ताव यह जरूर यह सोच सकता तो मैं जो नहीं। लेकिन पॉसका पॉजितिव देखते हैं कि अजर हम को यह सोचे कि अजर भी ज़न एक यह सोचान आपना एक लीव and be the change, be the example, ये इंस्पिरेशन हमें अपने आप में जगाना हो. आप मेरे साथ ही एक व्यक्ती ह फालो कर रहासको में नहीं देख रहा हूँ, तो टोडरा हूँ उसको देख रहा हूँ. कि जैसे हम सेफ्टी की बात करगे हैं, तो साथ हुआ चित बात करूंगी। कि seat belts भी जो है अजकर गुष्टरी है आजकर लेकिन कई जो लोग है उसकी इसकी इसकी समझते नहीं है वो आजकर इन फाक्क डरते है वो यह कहते हैं की seat belts तरफ इसलिह लगाना है तँ़ नहीं कर जाए उसको यह नहीं पता की मेरी safety इसमें छुकुए है तो ऐसे में हमें क्या अपने अंदर ऐसी मान सिकता या इसे सोच हम अपने में डवलाप करें? इसमें ऐसा है कि भई लव और लॉ का एक बैलिंस जितना हम अपने लाइफ में मेंटेन करते हैं कि हम लॉस को फॉलो भी कर रहे हैं बट एक एंफोस्ट लॉ है उस एंफोस्मेंट के हिसाब से नहीं लेकिन हम अपने जीवन से प्यार करते हैं और क्योंकि हम अपने जीवन से प्यार करते हैं इसलिए हम रूल्स को फॉलो कर रहे हैं, जैसे आब बात कर रहे हैं, seat belt की, a seat belt indeed protects, शुरुवात में किसी को ऐसे लगता है कि हमारी movements को यह restrict कर रहा, लेकिन ऐसा नहीं है, जो लोग इसको यूस करते हैं, वो महसूस करते हैं, in case of an emergency break, the seat belt really protects, और अगर वो emergency break में ही protect कर रही है, so in the case of a collision, it really saves you from the impact, लेकिन इस चीज को अगर हमने उतनी value दी, अपने जीवन से हमने उतना प्यार किया, तो हम उस चीज को अपने लिए follow करेंगे, अगर एक enforcement job चलान कतने वाली बात करें, वो अगर किया तो हमने किसी और के लिए किया, फिर हम वही बात आजाएगी कि जब अजय करेंगे को अपने कि और किया बात रहे है उस समय पर हम इसको यूसे यूसे करा लिए बिलकुल, हमने एक रनाउंग बिजनस्मान का फर्स एक्स परिंस ये सुना था ये सुना था है, कि वह एक रवल कर वह थे तो पहना हुआ था, अधनली उनको क्या इस्परेशन आ उनको हुआ कि नहीं, I should buckle up, he put on his seat belt, और अनायस कहते हैं कि उस्ती समय पर विदिन टू मिनिट्स यविद टू मिनिट्स अपने स्ट अपने कार में, वो खुद, यव वो ही बचे, वो एक रचे, क्यों? क्योंकि उन्होंने सीट बचे पहनी थी, तो वो तो अपना इतफा कह रहे थे कि पहना नहीं था, कौन सी इंस्परेशिन मुझे आई, मैंने सीट बचे पुट-on किया, इस चीजों में ऐसा है कि अगर गलती कर दी हमको दुबारा शायद चांस भी ना मिले कि हम अपने आपको करिक्टर्स पतले सीट बिल्ड्स के अलावा भी से टू विलर्स की हम बात करते हैं तो आजकल हेलमेट्स बहुत कंपल्सरी कर दिये गए अगें भाही बात है कि मुझे हमेट इसले डाला है कि कहीं मेरा चलाना कर जाए इसी फिर से हम लोग तू विलर्स को भी लेकर के निकले हैं कि अगर हम स्टाटिस्टिक्स को देखते हैं तो देरा सो मैनी यूथ आई ने व्यकुट 9a कार फिर उसकते हैं बीसी के लिए विलर्स के इसे किस भी होते हैं तो ऑसने यंग स्टाव में अधर विलर्स कोर्व तू इंहें बात हमाच घे घसबाना आप क्या हमके एंटम्ट9 प्रिच्वालिटी को यूमन वाल्यूस को इंटिद्यूस करते हैं to the social cause of road safety. किसीने बहुत अच्छी बात कही है कि for safety is a not a gadget but a state of mind. कि safety हमारी मन की स्थिती है, ये कोई gadget नहीं है. और वो मन की स्थिती को मैं कैसे manage करता हूं या करती हूं, वो मेरे अपने हाथ में है. अगर ये thrill जो मुझे मिल रहा है over speeding से, if I have a better thrill in the practice of stability, तो मैं उस thrill के लिए नहीं attempt करूंगी. बट कहीं न कहीं हम अपने जेवन में जो inner values है, inner core experiences है, peace के, patience के, courtesy के, उन values पे हमारी life में हम वो thrill का या वो खुशी का वो आनंद का नुभव नहीं कर रहे हैं. और इसलिए हम बाहर सड़कों पर सोचते हैं कि over speed ही हमारे लिए सची तो. हमें ये मैसूस होता है कि जितना हम courtesy से दूसरे road users के साथ interact करेंगे, जितना self-control हम अपने vehicle को operate करेंगे, उतना मुझे अपनी journey जो है अपनी यातरा जो है वो एक आंतरिक आनंद का नुभव तेगी. हाँ, बिल्कुल हमने देखा है कि अक्सार करके youngsters ये लोग race करते हैं, तो क्यों इंपोर्टन है कि हम ऐसे चीज़े नहीं करने चाहिए, और टेक्स हैं, ये सब हैं, ये हमारे इंटर्न, हमारे जीवन से संबंधियत काते हैं, हमें अपनी यात्रा का आनंद लेना है, ना कि किसी दूसरे के साथ हमें अपने को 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 अ अब जब तरक मैं उसको ओवर्टेक नहीं करूंगी, I have lost the joy of my journey. संजो मैंने एक रड़ लाई थी देख ली, जहां पर वो व्यक्ती तो उसने गाडी रोक ली, but I thought this is my opportunity and मैं जंप लेगा जाता हूं. और it continues, so इसमें जो मेरी अपनी experience थी, वो मैंने अपनी joy gama दी and I entered into a competition which is faithful. जैसे आपने भी focus की बात की तो मुझे याद आया कि अपसर करके जो लोग है वो मोबाइल फोन हाथ में होता है और एक हाथ में स्टेरिं होता है. और आजकल मुझे सबसे जादा एक ट्रेंडी बन शुकी. फिर भी नहीं समझते हैं. अगर मेरे driving के task को करते हुए, मैं साथ-साथ कुछी दूसरे के साथ mobile phone पर भी interaction करने लगूं, I am using the same faculties once again. वही decision making power में यूज कर रही हूँ, वही analytical abilities में यूज कर रही हूँ, तो ये तो एक स्वाभाविक बात है कि अगर आप एक साथ-दो टास्क कर रहे हैं, तो पर टास्क की जो आपकी efficiency है, वही तो reduce हो जाते हैं. और इसलिए, मुबाइल पर बात करते-करते, the talk can be something which is very important also. So, होसकता है, आप और उसकी सोच में गहरे चलाएं, पूरा concentration ही नहीं चलाएं. आपको फोकस कब shift हो जाता, आपको पता भी नहीं चलाएं. अगर अगर आपके साथ को एक ओर ट्राविलर है, तो आप अपना फोन उनको देदीजिए कि हम कुछ समय बाद इसको बात कर सकते हैं. और अगर इतना इंपॉर्टन थे हम साइड में थोड़ा देर हाल्ट करके बात कर सकते हैं. लेकिन कहीं दो क्या होता है, वो सोचते हैं कि हाँ ठीक है हाथ में मुबाल रखना ठीक नहीं है, ब्लुटूट से ही हम प्राडी में ब्लुटूट से ही पिटकर लेते हैं, कहां तक हमारी प्रायोरिटी हैं, क्या हम अपने कारी को ही प्रायोरिटी दे रहे हैं या हमारी लाइफ को प्रायोरिटी दे रहे हैं या हमारी लाइफ को प्रायोरिटी दे रहे हैं, और फिजिकली हैंडिकाप्स में और सम्बडी यल्स और सो यह तो यह तो एक ऐसी बात होई जो लाइफ लॉंग मुझे एक अफेक्ट उसका बना रहता है तो यह इस रादर परस्नल डिसिजिन कि मुझे प्रायॉरिटी किसको देगी है विल्कुलरी अपनी समझ है मालनीजी मैं त्रीक ड्राइविंग कर रही हूं लेकिन कई वार जो मेरे साथवाला है वो पीछे से इतनी स्पीड से आ रहा है वो मुझे हित कर देता है तो अब हम यह सोचते है कि हम तो rules and regulations को follow भी कर रहे थे लेकिन हमारा नुकसान जो है सामने वाले वेक्ती के वज़ाशे हो गया आजकर ऐसे अकसर बहुत कुछ देखने कुम बलता है यहां पे हमारी awareness कितनी है क्योंकि आजकर हम हमारे जो वेहिकल है उसमें हर प्रतार की facilities अवेलिबल है रे, यू, मिरर तो बहुत बेजिक चीज है अगर हमें कहीं ट्रावल करते करते प्यारन अवेल ड्राइवर और हमें यह पता चलता कि यह शायर जो फॉलो कर रहा है वो वेहिकल और उसकी movement से हमें थोड़ी सी भी फील आती है कि वह प्रबॉबबली द्राइवर इस राश ड्राइवर तो हम साइड लेकर के दो मिनिट जो डाउन हो करके उनको आगे जाने दे सब्सक्राइब तो यह हमारी अवेरनेस पर डिपेंड करता और इसी लिए जरूरी है कि हम दूसरी चीजों पर फोकस न करें लेकिन जब एक इंपोर्टेंट कारियर ड्राइविंग का कर रहे हैं त कैसम के सोच में बदलाओं आना चाहिए कि इसमें ऐसे है कि मानली जे को व्यत्ती इंफ्लूएंस ओ अल्कोहॉल में है तो वन हो इस अंडर इंफ्लूएंस ओ अल्कोहॉल वो क्या एक अपनी पैं भी अच्छी तरह से पकड़ाता है अगर उस तमें हम उनको कहीं आप अपन अपना नाम भी हमें लिख दीजिए बट बिकॉर्ट एक अपना नाम भी थीक तरह से साइब नहीं कर पा रहे हैं और इसलिए हमें अपने आप से यह समझना है कि drinking and driving यह मेरे लिए और दूसरों के लिए कितना डेंजरूस है जी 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 अकसर करके देखा जाए तो समझता हर इंसान है कि मुझे शराब के नशे में वाहन चलाना नहीं हां लेकिन उस समझ को शक्ती के रूप में अपने जीवन में उसको इंबाइब करने के रूप में कैसे ट्रांसफर करना है वो मुझे एनर्जी जो है वो पावर ज इसा सोच सकते हैं कि मुझे एक समय पर जो कारिय करना मुझे उसको पूरी responsibility के साथ करना है ये कारिय में को ये routine नहीं कर रहा है मजबूरी से नहीं कर रहा लेकिन वो मेरी अपनी choice है तो मुझे उस कारिय के लिए कि जो जो चीजे required है उसको भी practice करना है और जिन जिन बातों से मुझे refrain करना है for that particular task तो मैं अपनी responsibility को समझते हुए उन चीजों से उस समय में दूर रहता हूं तो जहां पर self-responsibility की बात आ जाती है तो I know मुझे किस समय क्या करना मुझे किस समय पर क्या नहीं करना बस मुझे उसको practice करना ही के लिए वो motivation और वो inspiration होने की जरूरत है and not just addictions दूसरे भी जो causes बन रहे हैं accidents के for instance आज text करते करते वो यात्रा करते है या earplugs करते करते बाते करते हुए यात्रा कर रहे है और आसपास में क्या vehicle आ रहे है नहीं आ रहे है उसकी complete awareness ही खो जाती है एक young boy, first day college में वो गय थे, first day college attend करके वो return हो रहे थे return होने पर होते हुए he was talking to his father with the earplugs plug to his mobile phone और over bridge न यूज करते हुए वो railway track cross कर रहे थे अब बाते करते करते वो college से railway station पहुँच गए railway station से अब bridge न यूज करते हुए pool न यूज करते वो railway line cross कर रहे है अचानक online with his father communication जारी है और father को एक train का siren सुनाई दे रहा है phone पर father अपने बेते को कहने की खोशिश करे बेटा तुम कहा हो तुम ध्यान से चलो क्या आवाज आ रही है लेकिन बेते क्यूंकि उसने earplugs earphones लगाए हुए थे उसको वो train की siren सुनाई नहीं और बात करते करते ही लेकिस पादर ने पहले साइरुन सुनी और फिर दे वाज अ कम्प्लीट ब्लागाओ तुम मैं लोग सोचते हैं कि कुछ नहीं होगा कुछ नहीं होगा और पल भर में ही रेकि क्या से क्या हो जाता है जी और हम इसकी इंपोर्तंस को समझते नहीं है शायद हमें इसकी statistical information भी नहीं है अभी मैं USA की ही statistics पड़ रही थी और कहा कि अमेरिका में हर रोज on an average 12-16 वर्ष की आयू के युवक every day the United States loses 12 teenagers due to a road traffic crash और अगर इसको हम relate करें तो this is equivalent to one classroom in the country every 2-3 days तो globally जो road accidents की वजह से death हो रही है every 20-25 seconds somewhere on the roads of the world कही न कही को एक व्यत्ती मित्यू को प्राप्त कर रहा है और हम इसकी awareness को चोटी-चोटी बातों से चोटी-चोटी good practices से चोटे-चोटे discipline को follow करने से हम इस ratio को कम कर से क्या-क्या safety measures and precautions लेने चाहिए जो हम इन चीजों से बच सके इसमें हमारे जो भी travel के rules बने हुए हैं जिसके बारे में हमने अभी discuss किया है और बहुत अच्छी तरह से government में भी उसको rules को define किये हुए हैं So one aspect is कि जो भी rules बताए हैं उन rules को हम ना केवल उसकी जानकारी रखें लेकिन हम उसको follow करें एक जगह में नियम तोर सकती हूं तो दूसरी जगह भी तोर सकती हूं और वैसे तो कहा जाता ह। हम कभी भी नियमों को तोड ही नहीं सकते कि इतनी अच्छी बात आपने कही है कि हम नियंगों को नहीं तोड़ते हैं, हम अपने आपको ही कही नहीं कहीं मिस्टेक करते हैं और हम कहाते हैं हमने रूसलाइन तोड़ दिया आज नेक्स जेनरेशन क्या सोचेगी? लेकिन ये तो हरेक व्यक्ति खुद ही सोच सकता है कि कोई भी चीज जब एनफोस हो जाए तब करना पड़े तो इसके लिए हमें एक बहुत अच्छी प्रोसेस है जिसको समझ सकते हैं कि किस प्रकार से कोई भी चेंज वेदर इस बिक चेंज और प्रोसेस है अगर कोई मेजर चेंज है तो उसमें भी एक प्रोसेस है और कोई भी चेंज को अगर हम देख लेते हैं उसका deep connection हमारी अपनी awareness के साथ है क्योंकि सबसे पहले होती है हमारी awareness जैसी मेरी awareness होती है वैसी मेरी attitude बनती है अगर मैं aware हूँ कि मैं responsible citizen हूँ मुझे safety के साथ यात्रा करना तो मेरी attitude यह होगी कि मैं rules को follow करूँ जैसी मेरी attitude है वैसी फिर मेरी vision बनती है कि मैं उस traffic police को किस नजर से देखता हूँ मैं co travelers को किस नजर से देखता हूँ मैं traffic lights को या sign posts है उनको मैं किस नजर से देखता हूँ my attitude trains my vision और जैसे मेरी vision है वैसे ही मेरे actions होंगे और जैसे मेरे actions है वैसे ही मेरी बनिया है हाँ तो इस प्रोसेस को जब हम समझते हैं तो हमने ये ख्याल आता कि कैसे इनर अवेर्नेस को जागरत करने से हम वर्ल्ड में एक ट्रांस्फरमेशन ला सकते हैं ये इसलिए एक इंसाइड आउट एप्रोच हमने इस सोशल कॉर्स को दिया हुआ है अदर्वाइस जब हम रोड सेफ्टी के कॉंटेक्स्ट में अड्रेस करते हैं गादरिंग्स को या गवर्मेंट ऑफिशल से मिलते हैं दूसरे लाइक-माइड एंजियों से मिलते हैं तो कहीं बार वो हमसे पूछ भी लेते हैं कि ब्रहा कुमारी इस ख्रेत्र के लिए कुछ क और जब इंसान बदलता तो सारी सिस्टम सारी सोसाइटी क्यों नहीं बदलते तो आज की जो चर्चा है इतनी बहतरीन हुई इतनी अच्छी हुई कि जो भी दर्शक होंगे ज़रूर ये देख करके सीख रहे होंगे और उसको अपनी जीवन में अमल भी करेंगे आपकर इस नमस्कार ओम शांती